जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Gs with ashu पर। आज की वन शॉट की वीडियो बिहार परिचारी में एक सीट कंफर्म कराने वाली वीडियो है। हम केवल 15 मिनट के अंदर ऐसे 50 प्रश्नों को देखने वाले हैं जो आपके एग्जाम को फतह करने में काफ़ी हेल्प करेगा। अगर आप चाहते हैं आपके घर में एक सरकारी नौकरी का दीपक जले तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, टिहरी बांध की नदियों के संगम पर स्थित है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों टिहरी बांध स्थित है भागीरथी और भिलंगना नदी के संगम पर, ऑप्शन नंबर ए। टिहरी बांध दुनिया का चौथा सबसे ऊंचा बांध है और भारत का सबसे ऊंचा बांध है। यह उत्तराखंड के टिहरी जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, कौन सी धातु मिनी माता रोग का कारण बनती है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा गया है एग्जाम में। मिनी माता रोग का कारण बनती है वह धातु हो जाएगा पारा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष में जल प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। भारतवर्ष में जल अधिनियम पारित किया गया था वर्ष 1974 में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, करंट अफेयर का प्रश्न है, तैंतीसवें 2024 ओलंपिक खेलों की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? 2024 ओलंपिक खेलों की मेजबानी की जाएगी पेरिस के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के अध्यादेश पारित करने की शक्ति वर्णित है। राष्ट्रपति के अध्यादेश पारित करने की शक्ति वर्णित है अनुच्छेद 123 में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय वन अनुसंधान संस्थान स्थित है देहरादून में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का सुदूर उत्तरी बिंदु कौन सा है? भारत का सुदूर उत्तरी बिंदु है Indira Col, option number B. Bharat का सुदूर उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल है और सुदूर दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है। भारत का सुदूर पूर्वी बिंदु किबिथू है जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और सुदूर पश्चिमी बिंदु कच्छ गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? भारत का सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप है बैरन द्वीप, ऑप्शन नंबर सी।
बैरन द्वीप अंडमान सागर में स्थित है, एक द्वीप है। यह दक्षिण एशिया में एक सक्रिय ज्वालामुखी है और सुमात्रा से म्यांमार तक ज्वालामुखी श्रृंखला है। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, फजल अली आयोग संबंधित है। फजल अली आयोग संबंधित है राज्यों के पुनर्गठन से, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, ओडोमीटर एक उपकरण है जिसके द्वारा मापन किया जाता है। ओडोमीटर एक उपकरण है जिसके द्वारा मापन किया जाता है दूरी का, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जब 1942 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया तब भारत का वायसराय कौन था? जब 1942 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया तब भारत का वायसराय था Lord Linlithgow, option number A. अगला प्रश्न है, एक खास श्रृंखला में निम्नलिखित में से सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? एक खास श्रृंखला में सर्वाधिक संख्या होती है अपघटक की, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य में ग्रीष्म ऋतु में होने वाली वर्षा को मैंगो शावर के नाम से जाना जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, केरल राज्य को। केरल राज्य में ग्रीष्म ऋतु में होने वाली वर्षा को मैंगो शावर के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में वाटरमैन के रूप में किसे जाना जाता है? भारत के वाटरमैन के रूप में जाना जाता है राजेंद्र सिंह को, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, किस दिन को विश्व कैंसर दिवस के रूप में मनाया जाता है? इसका आंसर आप लोगों को बताना है कमेंट में, देखते हैं किनका आंसर सही होता है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में कटी बिहू महोत्सव आयोजित किया जाता है? कटी बिहू महोत्सव आयोजित किया जाता है असम राज्य में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्वाड में कौन से चार देश शामिल हैं? क्वाड में जो चार देश शामिल हैं वह है संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान, भारत और ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, लोसर उत्सव किस धर्म से संबंधित है? लोसर उत्सव संबंधित है बौद्ध धर्म से, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, यूनानी दार्शनिक सुकरात का शिष्य कौन था? यूनानी दार्शनिक सुकरात का शिष्य था प्लेटो, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, बिहार में बहने वाली किस नदी का उद्गम झारखंड के पलामू जिले में है? तो दोस्तों वह नदी है पुनपुन नदी, ऑप्शन नंबर बी, जिसका उद्गम स्थल झारखंड के पलामू जिले में स्थित है।
अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सूफी परंपरा के संदर्भ में खानका शब्द का अर्थ है। सूफी परंपरा के संदर्भ में खानका शब्द का अर्थ है एक धर्मशाला से, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहोला त्यौहार मुख्य रूप से बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में मनाया जाता है? तो दोस्तों बिहोला त्यौहार मनाया जाता है बिहार के भागलपुर जिले में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, बिहार का दौरा करने वाला पहला विदेशी यात्री कौन था? बिहार का दौरा करने वाला पहला विदेशी यात्री था मेगास्थनीज, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा अभ्यारण्य बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है? बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है वह अभ्यारण्य का नाम है उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक है आठवीं, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से भारत में क्रोमाइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? भारत में क्रोमाइट का सबसे बड़ा उत्पादक है ओडिशा राज्य, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता कब हस्ताक्षरित हुआ था? भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता हस्ताक्षरित हुआ था वर्ष उन्नीस सौ चौवन में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत में नीली क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? भारत में नीली क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है हीरालाल चौधरी जी को, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, पंद्रह में मुगल सेनाओं से गढ़ कटंगा की रक्षा करते हुए किस रानी की मृत्यु हो गई थी? तो दोस्तों वह रानी का नाम है रानी दुर्गावती, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के पहले नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन थे? भारत के पहले नियंत्रक और महालेखा परीक्षक थे V Narahari Rao, option number D. अगला प्रश्न है, मानव शरीर में कितने प्रकार की श्वेत रक्त कोशिकाएं होती है? तो दोस्तों मानव शरीर में पांच प्रकार की श्वेत रक्त कोशिकाएं होती है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, एक स्विमिंग पूल हमेशा वास्तविक गहराई से छोटा दिखाई देता है, यह नियम का उदाहरण है। एक स्विमिंग पूल हमेशा वास्तविक गहराई से छोटा दिखाई देता है, यह उदाहरण है अपवर्तन का, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, लोहा किस अयस्क से निर्मित होता है? तो दोस्तों लोहा निर्मित होता है हेमेटाइट अयस्क से, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, समुद्री जीवों की निम्न प्रजातियों में से किसे जैविक रूप से अमर माना जाता है?
आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जेलीफिश को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ब्लीचिंग में क्लोरीन के विकल्प के रूप में उपयोग किया जाता है? ब्लीचिंग में क्लोरीन के विकल्प के रूप में उपयोग किया जाता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत का रैंक क्या है? ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत का रैंक है फोर्थ, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, 1920 में स्थापित अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस का पहला अध्यक्ष कौन था? 1920 में स्थापित अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस का पहला अध्यक्ष था Lala Lajpat Rai, option number C. अगला प्रश्न देखते हैं, महाराजा धीराज की उपाधि अपनाने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? महाराजा धीराज की उपाधि अपनाने वाला पहला गुप्त शासक था चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, मुरलैंड राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? मुरलैंड राष्ट्रीय उद्यान स्थित है मिजोरम राज्य में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देश की पहली कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई आधारित डिजिटल लोक अदालत कहाँ शुरू की गई है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान में। अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी कि डब्ल्यूएमओ की प्रथम महिला महासचिव बनी है? विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव बनी है Celeste Saulo, option number B. अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस टीम ने men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब जीता है? Men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब जीता है अपना प्यारा भारत देश, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन व्यक्ति हाल ही में steel authority of India limited यानी कि सेल के नए अध्यक्ष बने हैं? सेल के नए अध्यक्ष बने हैं Amarendu Prakash, option number A. अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में कौन अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला बनी है? अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला बनी है Rayyanah Barnawi, option number B. अगला प्रश्न देखते हैं, दुनिया के दसवें सबसे ऊंचे पर्वत अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाले पहले भारतीय पुरुष कौन बने हैं? आंसर है option number A, Arjun Vajpayee.
अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गुवाहाटी में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर निम्न में से किस शहर में बन रहा है? भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर बन रहा है बेंगलुरु में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, निम्न में से भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर प्रतिमा का अनावरण किस राज्य में किया गया है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तेलंगाना में। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में फूड कॉन्क्लेव 2023 आयोजित किया गया है? फूड कॉन्क्लेव 2023 आयोजित किया गया है तेलंगाना में, ऑप्शन नंबर बी। अगला और अंतिम प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस किस दिन मनाया गया है? भारत में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया है 16 मार्च को, option number D. Thank you.